दोस्तों, यूँ तो इंडस्ट्री बहुत है, बिज़नेस बहुत है, जिसको आप करके देखते देखते अमीर हो सकते हैं। लेकिन कुछ कुछ इंडस्ट्री के बारे में कहा गया है कि इसमें अगर आप अपनी किस्मत को आजमाते हैं तो आप कितनी जल्दी सफलता के शिखर पे होंगे, ये कोई नहीं कह सकता। वो फील्ड है एजुकेशन का, वो फील्ड है खाने पीने का, कपड़े का, फैशन का, दवाई का, ये सारे कुछ फील्ड हैं जिसमें आपको एक ना एक बार अपनी किस्मत को ज़रूर आजमाना चाहिए। दोस्तों, खाने पीने के बारे में आप खुद सोच कर देखिए कि आप जब मार्केट जाते हैं तो कुछ ना कुछ हमेशा खाने की सोचते ही रहते हैं। लोग जब मार्केटिंग करने आते हैं तो कुछ खाते हैं। यानी कि अगर आप खाने की इंडस्ट्री के बारे में सोचते हैं, फूड इंडस्ट्री के बारे में सोचते हैं, तो फिर आप बहुत बेहतर सोच रख रहे हैं कि आप बिज़नेस में बहुत आगे जल्दी बढ़ जाइएगा। दोस्तों, शाम के समय में लोग जब बाहर निकलते हैं तो वो हमेशा ऐसा सोचते हैं कि कहीं बैठने की एक सही व्यवस्था हो, जगह हो जहाँ पर बैठें, और जब बैठें तो चाय कॉफ़ी हो जाए, कुछ फास्ट फूड के आइटम्स हो जाए, गपशप होती रहे। दोस्तों, मेरे शहर में तो ऐसी कई जगहें हैं, आपके शहर में भी होंगी जहाँ शाम के समय में लोग आकर बैठते हैं। फिर भी दोस्तों, अगर आप कुछ बेहतरीन जगह खोज कर ऐसे ही कुछ सुविधा देना शुरू करते हैं तो वहाँ पर भी आपके जगह पर भी लोगों की भीड़ जरूर लगेगी। दोस्तों, आज मैं आपको होलसेल में कुछ प्रोडक्ट्स की कीमत बताता हूँ। बहुत सारे लोग कमेंट्स में पूछते हैं कि जो कीमत आप बताते हैं क्या वो वाकई उतनी होती है? एक रुपये में कोई चीज़ बन जाती है या मिल जाती है? ज़रूर मिल जाती है। अगर आप होलसेल में इन सारी चीज़ों के प्रोडक्ट को देखेंगे तो निश्चित रूप से एक रुपये दो रुपये में बहुत सारे आइटम्स मिलते हैं। चाउमीन सात रुपये में बन जाता है, पाव भाजी सात, बर्गर पाँच, छोला भटूरा पाँच, समोसा एक, चाय एक, कॉफ़ी दो रुपये, इन्हीं सारे रेट्स में ये सारी चीज़ें बनती है। दोस्तों, अब चाउमीन चालीस रुपये पर प्लेट बिकती है, पाव भाजी तीस रुपये पर प्लेट और बर्गर बीस रुपये पर पीस के हिसाब से बिकता है। छोला भटूरा बीस रुपये पर प्लेट, समोसा छः रुपये पर पीस, चाय छः रुपये पर कप और कॉफ़ी दस रुपये पर कप। ये मेरे एरिया के हिसाब से रेट है, आप अपने एरिया के हिसाब से देख लीजिएगा, ज़्यादा अंतर नहीं पड़ेगा, कुछ रुपए ऊपर नीचे हो सकते हैं। दोस्तों, इस हिसाब से चाउमीन पर आपको तैंतीस रुपए की बचत होती है, पाव भाजी पर तेईस रुपए की, बर्गर पर पंद्रह रुपए की बचत, छोला भटूरा पर पंद्रह रुपए, समोसा पाँच रुपया, चाय पाँच रुपया, कॉफी आठ रुपया, इसी हिसाब से आपको बचत होगी। दोस्तों, इस इंडस्ट्री के बारे में लोग सोचते हैं कि जिन्होंने भी इसको शुरू किया है वो ज़्यादा नहीं कमाते होंगे, लेकिन अंदर की बात है कि उनको प्रोडक्शन में बहुत कम लगता है और वो बेचते ज़्यादा कीमत पर है। बिक्री का जो मैंने अभी आपको रेट बताया है उसमें अगर आप दो चार पाँच रुपये कम भी कर देते हैं तो भी आपकी बचत बहुत ज़्यादा होती है। यहाँ दस परसेंट और बीस परसेंट में मार्जिन नहीं चलता है, यहाँ बहुत ज़्यादा ज़्यादा परसेंटेज में मार्जिन चलता है। दोस्तों, आप चाउमीन, पाव भाजी, बर्गर, छोला भटूरा, इन चारों चीज़ों को पूरे दिन भर में मात्र दस दस प्लेट बेचते हैं। समोसा आप पचास पीस बेच देते हैं, चाय सौ कप और कॉफ़ी सौ कप, तो आप एक दिन में चौबीस सौ दस रुपये की कमाई करते हैं, यानी बहत्तर हज़ार रुपये से ज़्यादा की अर्निंग। दोस्तों, आप अपने दुकान पर काउंटर पर बैठे रहे एक लड़के को रख लिए जो इन सारी चीज़ों को अपने कस्टमर्स को देते रहेंगे। इन सारी चीज़ों के बनाने के लिए भी आप एक आदमी को रख लीजिएगा जो सात आठ हज़ार रुपये पर आपको आराम से मिल जाएगा। यानी अगर आप लड़के और उस आदमी के कॉस्ट को पंद्रह हज़ार मानकर अगर घटा भी देते हैं तो भी आप साठ हज़ार रुपये के आसपास में अर्निंग करेंगे। दोस्तों, ये सब कहने वाली बात नहीं, आप खुद सोच कर देखिए कि क्या मैंने जो आपको बताया है वो नहीं होने वाला है। आपको अभी से किस्मत आजमानी चाहिए। मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि अगर आप दो हज़ार रुपये कमाने की स्थिति में अभी नहीं हैं तो फिर आने वाले वक्त में आप कैसे कमा पाएंगे, और अगर आप आज दो हज़ार रुपये कमाने की स्थिति में हैं तो निश्चित रूप से आने वाले वक्त में आप दो लाख रुपए रोज की भी कमा सकते हैं। यानी आपको अभी प्लानिंग करनी चाहिए कि कम से कम दो हज़ार रुपये आज के डेट में आपको आनी चाहिए। मैं हर एक चीज़ से बिजनेस आइडिया निकाल निकाल कर आपको देता रहता हूँ, आप लोग इसके बारे में जरूर सोचा कीजिए। दोस्तों, इस वीडियो को आप अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए, क्या पता आपके साथ साथ आपके दोस्त को भी ये लाभ दे जाए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपसे कनेक्टेड रह सकूँ। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। ऑल द बेस्ट, जय हिंद।